परज़ागी शुरुबात करता है एक बहुत अच्छी खबर के साथ और वो अच्छी खबर ये है कि कतर में जिन पूर्व नौसैनिकों को सजा मिली थी भारत की कोशुशों से अब उनकी वतन वापसी हो चुकी है दलकुल बहुत खुबसूरत तस्वीरे सामने आए आज सुबह जब पूर्व नौसैनिक दिली एरपोर्ट पहुँचे तो उनके खुशी देखते ही बन रहे थी सबने सरकार का शुक्रिया किया साथी कतर के अमीर को भी उन्होंने धन्यवाद दिया यह खुशी है सुरक्षत अपने बतन लौटने की यह सुकून है अपने बतन की सरजमी पर दोबारा कदम रखने की क्योंकि कल तक जो मेशन नाममकिन लग रहा था उसे भारत सरकार ने ममकिन कर दिखाए कतर ने आठ भारतिय पूर उनासनिकों को रहा कर दिया और उनकी बतन बापसी ममकिन हो पाई जिस खबर का इंतजार पूरा हिंदुस्तान कर रहा था जिस खबर की प्रतीक्षा में तमाम लोगों के परिवार बाले पलकें बिच्छा इंतजार कर रहे थे वो खबर सुबह सबेरी आई और कतर से आठ पूर वनासनिकों में से साथ की वतन वापसी हो गई सभी निभारत सरकार को शुक्रिया कहा खतर की अदालत ने इन तमाम लोगों को मौत की सजा सुनाई थी देश के हर नागरिक को ठका लगा था लेकिन बात में भारत के अनुरोद पर सभी की सजा को कम करके पहले उन रुकैद में तबदील किया गया और उसके बाद सब की रिहाई हो पाई सुभे सुभे विदेश मंत्राले ने इस बारे में पूरी चानकारी थी जिसमें कतर सरकार को शुक्रिया कहा गया अपने बायान में विदेश मंत्राले ने कहा कि भारत सरकार कतर में हिरासत में लिए गए देहरा ग्लोबल कमपनी के लिए काम करने वाले आठ भारती नागरिकों की रहाई का स्वागत करती है प्रसनता से भर जाता है प्रधानमंत्री जी के हस्तक्षी के बाद थोड़ी उमीद बनी थी और जो हुआ वो तो सब की बेहतरी के लिए है कतर में मिली कूटनेतिक विज़े कई माइनों में खास है ये जीत इसलिए भी एहम है क्योंकि कुछ महीने पहले तक इन नौसैनेकों को वहाँ की अदालत मौत की सजा सुना चुकी थी लेकिन बाद में भारत सरकार ने ताकत जोंकी और सब कुछ बदल गया कतर से पूर्वन नौसैनेकों की वापसी बेहद मुश्किल थी क्योंकि वहाँ उन्ही मौत की सजा मिली थी लेकिन भारत की कूटनीती से पहले ना सिर्फ उनकी सजा उम्रकैद में बदली बलकि उन्हें देश वापस लाना भी संभव हो पाया भारत सरकार ने इन सभी को कतर से लाने के लिए जीतोड कोशिश की डेड़ साल तक सारे कानूनी रास्ते तलाशने के बाद इनकी रहाई का रास्ता साफ हुआ और ये वतन वापसी कर सके कतर से पूरु नौसैनिकों की रहाई का पैगाम आया तो पूरे देश ने राहत की सांस लिए लेकिन हिंदुस्तान के लिए पूरु नौसैनिकों की रहाई का या मिशन आसान नहीं था क्योंकि कुछ महीने पहले ही कतर की आदालत इन्हें मौत की सजा सुना चुकी थी दिरस्द ये सभी पूरो नवसेनिक कतर की अल दाहरा कमपनी में काम करने के लिए गए थी इन पूरो नवसेनिकों पर कतर ने जासूसी का रोप लगाया इन पर कतर के सब्मरीन प्रोजेक्ट की जानकारिया इसराइल को देने का रोप लगा अगस्द 2022 में आठ पूरो नवसेनिकों को गिरफदार कर लिया गिया सितंबर के महीने में इनकी जमानतियाश का खारिज कर दी गए और फिर 26 अक्टूबर 2023 को कतर की अधारत ने सभी को मौत की सजा सुना दी इन पूरो नवसेनिकों की सजा कम कराने के लिए कई बार कोशिशे हुई लेकिन इनकी जमानतियाश का हर बार खारिज होती रही भारती नागरिकों को सजा का एलान होते ही भारत सरकार एक्शन में आ गई सरकार ने इस मामले को बेहत संजीत की से लिया और इन पूरो नवसेनिकों को वापस लाने में अपनी पूरी ताकत छोग दी सरकार पूरो नवसेनिकों की रहाई कराने के लिए कानूनी रास्ते तलाश रही थी कतर को मराने के लिए भारत ने मदस्ता के लिए तुर्किये को अप्रोच किया भारत ने इस सिलसले में अमेरिका से भी बात की क्योंकि रड़नितिक दोर पर अमेरिका की कतर पर अच्छी पकड़ है इसी वीच दुबाई में कतर के अमीर के साथ मुलाकात में प्रधान मंद्री मोदी ने ये मुद्दा उठाया बियमोदी के तकल का असर भी दिखा और सभी पूरू ने साथ कम करके उम्र कैद में बदल दी गई मार्च 2023 में कतर की अदालत में सुनवाई का सिलसला शुरू हुआ और दिसंबर आने तक मौत की सजा उम्र कैद में तब्दील हो गे लेकिन सजा कम होने के बाद भी भारत सरकार लगातार इन नौसानिकों को रिहा कराने की कोशिशों में जुटी रही एक तरफ सरकार इन साइनिकों के लिए प्रयास कर रही थी तो दूसरी तरफ विदेश मंत्री इन पुर्व साइनिकों के परिवार से मिलकर उनका होसला बढ़ा रहे थे पूरी प्रक्रिया के दौरान भारत सरकार कतर में कैद भारती नागरिगों के लगातार संपर्क में रही और आखिरकार वो दिन आया जिसका सभी को बेसपरी से इंतिजार था हिंदुस्तान की कोशिशे रंग लाई और कतर में गैद हिंदुस्तानियों की वतन वापसी का रास्ता साफ हो गया विदेश की जेल से निकल कर जब इन पूरों सैनिकों के कदम भारत की जमीन पर पड़े तो ये पल इनके जीवन का सबसे यादकार लमहा बन की विदे रिपाउर वर निश्टोन वापसी की जा रहे हैं उसको लेकर लोगों में किस तरह का भरोसा जग रहा है उसका ताजा उधारत उत्तर प्रदेश के रामपुर से सामने आया मिलकुल यहां से 30 साल पहले एक शक्स घर छोड़कर कहीं चला गया था लेकिन अब उसके पाकिस्तान के जेल में बंद होने का पता उसके परिजनों को चला है जिसके बाद अब वो भी सरकार से उसे वतन वापस लाने की गुहार लगा रहे है इन लोगों के चेहरे पर उमीद की एक किरण दिखाई दे रही है कि ये अब अपने उस भाई से मिल सकती हैं जो घर परिवार छोड़ कर कहीं चले गए थे इनका वो भाई कहां है इन्हें कुछ पता नहीं था लेकिन अब एक good news इन्हें में लिए है कि इनका वो भाई पाकस्तान की जेल में बंद है आलम परिवार वालों से नाराज होकर घर छोड़ कर चले गए थे और अब जाकर LIU यानि लोकल इंटेलिजन्स यूनिट से जो उनके पाकस्तान की जेल में बंद होने का पता चला है तो परिवार को उम्मीद है कि सरकार उनकी वतन वापसी की कोशिश जरूर करेगी यही ग आलम मिया जब घर छोड़ कर चले गए थे उस वाक्त उनके भाई काफे चोटे थे लेकिन तीस साल बाद भाईयों को अपने घर छोड़ चुके भाई के बारे में पता चला है तो अब इन्हें यह उम्मीद भी जगी है कि सरकार की कोशिसों से यह अपने भाई से मिल भी प आम और क्या खास हर कोई लाला इत है यहां आम शुरद हलूं के पहुंचने का संसला तो चल ही रहा है वी आई पी भी लगतार अपनी हाजरी लगा रहे है आज आम आदमी पार्टी के सेंजक और दिली की मुक्य मंतरी अर्विंद के ज़िवाल के अलावा पंजाब की मुक् भक्त अपार आस्था अप्रमपार अयुध्या में राम भक्तु की बहार राम लला के दर्शन का सपना लिए देश भर से तमाम भक भगवान राम की नगरी अयुध्या पहुंच रहे हैं ताकि राम लला के दर्शन का सौभाग्य प्राप्त कर उधन्य हो सके प्राण प्रतिष्ठा के बाद से ही भक्तों की भीड अपने आराध्य के दर्शन के लिए उमड रही है क्या नेता, क्या अभिनेता और क्या जनता रोजाना लाखू लोग राम दर्वार में अपना माथा टेकने के लिए आते हैं गोआ से ऐसे ही रामभक रामलला के दर्शन के आसलिये पदियात्रा करते हुए अयुध्या की ओर जा रही है बदन पर भगवा लिबास, जुबान पर जैश्री राम का जैगोश और दिल में रामलला के दर्शन के आस कुछ इसी अंदाज में गोआ के पचाश रधालों का ये जथ्था 21 किलोमीटर की पदियात्रा करते हुए 25 फरवरी को अयुध्या पहुँचेगा भक्तों का सैकड़ों सालों का सपना साकार हुआ है तो जाहिर है भक्तों का जोश और जजबा सात्में आस्मान पर है भक्तों की आस्था का ध्यान रखते हुए आस्था स्पेशल ट्रेन अलगलग शेहरों से अयुध्या पहुँच रही है मुंबई से भी आस्था स्पेशल ट्रेन रामनगरी के लिए रवाना हुई रामदला के दर्शन का उत्साहा एक सपने के साकार होने की खुशी इन लोगों के चहरों पर साफ देखी जा सकती है इस खास मौके पर ट्रेन के रवाना होने से पहले का नजारा देखने लायक था वहाँ सबसे पहले रामभक्तों ने इस आस्था स्पेशल ट्रेन के इंशन की पूजा की उसकी आरती उतारी और पूल चड़ा है बहुत लोगों के बहुत खुशी है लोगों के एकदम अद्बूत खुशी है रामजी के लिए छुटी के हम लोग जॉब छोड़के भी रामजी के दर्शन के लिए जा सकते इतने पास्तो साल का जो संगर्श किया है हमारे पुरूजों ने उसका सफल फल मिल रहा है पर राम चंडर की जैए। CSMT स्टेशन पर मौजूद लोगों ने भगवा जंडे दिखा कर आस्ता स्पेशल ट्रेन को रवाना किया। इस दौरान ट्रेन के हॉर्ण के साथ काफी देर तक स्टेशन पर शुराम के जैकारे घुंचते रहे। भगवान के दर्बार में क्या आम और क्या खास राम लला का दर्बार सब के लिए हैं तुकि राम भी सब के हैं। ऐसे में राम लला के दर्शन के लिए सद्गुरु जग्डी वासुदेव भी राम लला के दर्शन के लिए अयुध्या पहुँचे। इससे एक दिन पहले पूरी उत्तरप्रदेश तरकार अयुध्या पहुँचे थी। सीम योगी समेथ यूपी के विधायकों और मंत्रियों ने राम लला के दर्शन किये थी। राय सेन से राजेश रजक आयुध्या से बनबीर सिंग के साथ प्योरा रिपोर्ट गुड निउस टुडेग। अयुध्या में राम लला के मंदिर की प्रान पतिष्टा हो चुकी है। तो अब देश के इकलोते ओम आकार के शिव मंदिर का भव्य उद्गाटन होने जा रहा है। ये मंदिर राजस्थान के पाली में है। बिलकुल आपको बता दे कि ओम के आकार का ये मंदिर राप में निराली छटा विखेता है। लाइटो से जगमख मंदिर रात में मानू दूध्या रोश्णी से नहा जाता है। और भव्य दिव्य नजर आता है। आप भी देखिए इस रिपोर्ट में। तमस में जोती विखेर रहा है ओम मंदिर। अंधिकार में रोश्णी से नहाया पाली का ओम आकार का मंदिर अपने आप में अध्भुत नजर आ रहा है। रात में तारों सितारों की तरह ये ओम मंदिर चमचमा रहा है। बताया जा रहा है कि पाली के जाडन में ये विश्व का एक मात्र मंदिर है जो ओम के आकार का बना है। रात में इसकी भव्यता, दिव्यता के स्वरूप में प्रकट को रही है। रात के समय आकर्शक लाइटों से मंदिर को सजाया गया है इसलिए मंदिर जगमगाता दिखाई दे रहा है पाली में ये भव्वे मंदिर बनने से लोग गौरवानवित महसूस कर रहे हैं ये हमारे भरतियों के लिए और विशेशतर हमारे राजस्तान वालों के लिए बड़ा ही गौरव का विशाय है कि हम एक महने के अंदर राम मंदिर की प्रतिष्टा हुई और अभी ओम मंदिर की प्रतिष्टा को भी हम साकार होते हुए देखेंगे ये बंदिर विश्वदीप गुरुकुल स्वामी महेश्वरा नंद सिक्षा एवं शोध संस्थान आश्रम में बना है ओम के आकार के इस भव विश्व मंदिर को बनाने में करीब तीन दशक का समय लगा है मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा कारेकरम 19 फरवरी को होगी जिसमें देश भर के साधू संथ आमंत्रत किये गए हैं भारत भूशन जोशी पाली गुट नियूस टुडे प्रधान मुच्री नेरे नमोदी मंगलबार को यूई की दौरे पर जोएंगे दरसल भाववे मंदर बन कर तयार हो गया है प्रधान मुच्री इसी मंदर का उदगाटन करने बहां जा रहे है बिलकुल अबुधावी में इस मंदर के उदगाटन की तयारियां लगभग पूरी कर ली गए है इस मंदर की भव्यता देखते ही बनती है बस दो दिन बाद बसंत पंचमी पर बुधवार को इस खुबसूरत मंदर का उदगाटन होका शांदार लाइटिंग में नहाया ये प्राचीन हिंदू शैली में तयार भव्य मंदर अबुधाबी की धर्ती पर बना है प्रधानमंत्री मोदी इस मंदर का उदगाटन करेंगे जिसके लिए वो मंगलवार को UAE रवाना होंगे अपने दौरे में PM मोदी वहां के राश्ट्रपती शेख मुहम्मद बिन जायद अलनाहयान के साथ भी बैठक करेंगे साथ ही प्रधानमंत्री मोदी की UAE के उपराश्ट्रपती प्रधानमंत्री और रक्षा मंत्री समेथ कई नेताओं से मुलाकात होगी अपने टेम्म प्रधानम पिछले साल दिसंबर में धार्मिक संस्था बीए पियस यानी बोचास नवासी अक्षर पुरुशोत्तम स्वामी नरायन मंदिर समित ने ये नियोता दिया था ये अबुधाबी में पहला बड़ा हिंदु मंदिर है यहां रहने वाले भारतिये भी इसको लेकर काफी उत्साहित हैं इस मंदिर का निर्माण बीए पियस संस्था ने करवाया है 2015 में प्रधानमंत्री मोदी जब अबुधाबी गए थे तब वहां की सरकार ने मंदिर को जमीन देने का वादा किया था इस दौरान UAE सरकार ने इसके लिए 27 एकड़ जमीन आवंटित की थी ये मंदिर 20,000 वर्ग मीटर जमीन पर बना है प्रधानमंत्री मोदी 2018 में इस मंदिर के शिला पूजन में भी शामिल हुए थे अब उधाबी में बने इस मंदिर की बनावट लगभग वैसी ही है जैसे दिल्ली, गुजरात, नियुजर्सी और दुनिया की दूसरी जगहों पर बने अक्षरधाम मंदिरों की है लेकिन इस मंदिर में ये खास क्याल रखा गया है कि यहां आने वालों को UAE और भारत की सांस्कृतिक विरासत की जहलग भी एक साथ दिखे मंदिर की इमारत में भारत से मंगवाए गए पत्थर लगाए गए है और इनकी नकाशी का काम भी भारतिय कारिगरों ने ही किया है यह जो मंदिर हम देख रहे हैं यह B.A.P.S. हिंदू मंदिर यह यहां United Arab Emirates का सर्वप्रत्थम ट्रेडिशनली स्टोन का पत्थर का बना हुआ यह सुन्दर मंदिर है यह जो मंदिर है वो पिंक सैंस्टोन जो राजस्तान से आता है और वाइट इटालियन माबल उससे बना हुआ यह पूरा मंदिर है जो साथ शिकर का है और साथ शिकर इसलिए बनाए गए है यह हमारा एक तरीका है यहां के जो नेता है उनके उनको अभार मनने के लिए हमने यह 7 Emirates बना है 7 Spires बना हुआ है और दूसरा, कि ये जो मंदिर है, वो सभी communities को, सभी faith को एक साथ में लाके एक harmony का काम करता है। That's why we call ये मंदिर को हम spiritual oasis of global harmony भी कहते हैं। इस मंदिर के निर्मान में लोहे या उससे बनी सामगरी का इस्तिमाल नहीं किया गया है। बलकि इसमें eco-friendly सामगरी का इस्तिमाल हुआ है। मंदिर परिसर में 5000 लोगों की क्षमता वाला community hall है। जाहिर है, विदेशी धर्ती पर बना ये खुबसूरत मंदिर ना सिर्फ हिंदू आस्था का बड़ा प्रतीक है। बलकि यहां से शान्ति और वासुधयव कुटुबकम का भी संदेश दिया जा रहा है। वियोरो रिपोर्ट गुड निवस टुडे। और आपको बता दे कि दिल्ली के मेजर ध्यांचन स्टेडिम में आदी महुसव 2024 चल रहा है। यह महुसव 18 परवरी तक चलने वाला है। दिल्ली के मेजर ध्यांचन स्टेडिम में आदी महुसव की शुरुवात हो गई है। आदी महुसव यानि एक्तियोहार जिसमें देश के तमाम जो आदिवासी हैं वो पहुंचे हैं। अपनी कारिगरी लेकर दिखाने दुनिया को कि वो क्या कुछ कर सकते हैं। ये तमाम स्टॉल यहां पर लगाए गए हैं। तीन सो से जादा स्टॉल हैं। एक हजार से जादा कारिगर जो हैं वो पहुंचे हैं। आप बताए कहां से आए हैं हिंदी में बोल पाएंगें। आप में महारास्ट से हूं। हमारा जो कैंदर साशक पदर सिलवास्टा है। मैं यह वारले पेंडिंग मनाता हूं। मेरा नाए वीनु कालू भावर है। पहले हम यह से कैंवास के अपड़े पर बनाते थे। अब यह हम डायरे के प्रोडक के उपर वारले पेंडिंग मनाते हैं। यह सब यह मोबाइल स्टेन है। यह नेपकिन होलडर है। यह पैंस पैं होलडर है। यानि जरूरत के हिसाब से आप अपनी आर्ट और क्राफ्ट को भी उन चीजों पर बना रहे हैं। यह पैंटिंग को इन्हों ने उन चीजों पर उकेर दिया जो घर में अमूमन इस्तमाल होती है। यही शायद यह दर्शाने के लिए काफी है कि वाकई में जो ट्राइब्स हैं। उनको जरिया तो मिल रहा है कि वो दिल्ली आएं आदी महुतसफ जैसे महुतसफ का हिस्सा बने। क्या लेकर आए हैं दादा आप कहां से आए हैं। हमारा गाउ रगुरासपूर है। हम रगुरासपूर से लेकर आए हमारा यह ट्राडिशनल पेंटिंग है। इसको पटचितर पेंटिंग बोलते हैं। कि वोना यह जो पटचितर पेंटिंग होता है यह सब नैचुराल कलर से होता है। चलिए अब आपको दिखाते हैं माचर प्रदेश के धर्मशाला की मनमोहग तस्वीरें दरसल यहां तिबबती नए साल को लेकर लोसर उत्सव मना रहे हैं इस तीन दिन के उत्सव का आज आखरी दिन है लेकिन उत्सव की जो चटा दिखी उसमें सब को खुश कर दिया है उत्सव की यह तस्वीरें हैं माचर प्रदेश के धर्मशाला की जहां तीन दिवसे लूसर उत्सव चल रहा है आरम पर एक ट्रस में डीजे की धुन पर कलाकारों के मनोह फृत्त ने सभी को मुप्त कर दिया इस सरकल डांस को देखने वाले तो दियरत खुश देखी ही खुद कलाकारों के चेहरे के खुशी भी देखते ही बनी एक के बाद एक डांस के सरी इन सब ने नए साल का जशन शानदार अंदास में मनाया हम लोग लूसर सेलिबरेट कर रहे हैं यहां डांस हो रहा है और मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ खासतर से मुझे डांस से बहुत प्यार है मैकलोड गंच में तिबती समधाई लोसर उचसा मना रहा है इस मौके पर यहां जटे लोगों ने फारम पर एक रुट्यों का खुब लुट्व अठाया लोसर के लिए मैं यहां आई हूँ मैं बहुत उचसाहित और खुश हूँ क्योंकि पिछले साल के तुलना में इस बार बहुत ज़्यादा अच्छा है इसलिए बहुत सारे लोग जुड़े है दरसल तिबदन न्यू येर पर इस उचसाह का आयूचन होता है नए साल के स्वागत में तिबदनी समुधाई लोसरोट्साँ मनाता है तीन दिनों तक चलने वाले इस उचसाह के दूसरे दिन रविवार को सबने जमBER डान्स किया इस उत्सव के सरीय तिपती समुदाई ने 2151 ड्रेगन बुट वर्श का स्वागत किया और वोटर रैबिट वर्श 2150 को अलविदा कहा तीम दिनों तक चलने वाले सिलोस और उत्सव का आजा आखरी दिन है विरो रपोर्ट गुड नियूस टुड़ाई और अबाद क्रिकिट की इंगलेंड के खलाफ तीसरे टेस्ट के लिए टीम इंडिया राज को पहुँच चुकी है पांच टेस्ट मैचों की सीरीज का तीसरा मैच 15 फरवरी से शुरू होगा और इस दौरान सौराष्ट की हेरिटेच थीम वाले होचेल में टीम इंडिया ठहरी है जहां खिलाडी काठ्यावारी फूड का मज़ा ले रहें तेरह फरवरी यानि की कल टीम को सुभा नाश्टे में फाफडा जलेबी, खाकरा, काठ्या, थेपला, खंबम दिया जाएगा और डिनर के मेन्यू में काठ्यावारी फूड, दही तिखारी, वगारेलो, रोटलो और खिचडी, कडी जैसे ऑप्शन्स रहेंगे अलगे इस दोरान आपको बता दे कि रोहे शर्मा अन कमपनी के सामने चिनौती भी बढ़ी होगी फिलाल सीरीज एक-एक के बराबरी पर है, जाहिर है कि ये टेस्ट जीत कर दोनों ही टीमें सीरीज में बढ़त लेना चाहेंगी राजकोर के सौराष्ट्रे क्रुकेट स्टेडियम में इससे पहले भारत और इंडिन के बीच 2016 में खेला गया एक लौता मैच था जो कि ड्रॉ रहा था कश्मीर बेहदी सुन्दर है लेकिन वो सिर्फ सैसा पार्टी के लिए नहीं है बलकि कुछ नया करने की चाहत रखने वाले और एडवेंचर स्पोर्ट्स के शौकीनों का भी ये घर है बिल्कुल सुन्मर्ग में बेशिक स्कींग कोर्ट्स करवाया जा रहा है जिसमें तेलंगाना, अंदुपदेश, करनातक, मद्य जैसे दूर दराज की राज्यों से युवा पहुंचे है कश्मीर को यूही नहीं धर्ती की जन्नत कहा जाता है दूर तक बिछी बर्व की सफेज चादर धर्ती पर जन्नत के होने का एहसास करवाती है कुद्रत की बिछाई इस चादर पर रोमांच का अनंग लेती युवाओं की ये टोली इस एहसास को बेहत खास बना देती है जमू कश्मीर के गांदर बल में जवाहर इंस्टिटूट आफ मांटेनरिंग एंड विंटर स्पोर्ट्स की तरफ से इन युवाओं को स्कींग की ट्रेनिंग दी जा रही है ये वो युवाओं है जो देश के अलग-अलग राज्यों से इन हसीन वादियों के बीच पहुँचे है जवाहर इंस्टिटूट सर्दियों में स्कींग का कोर्स करवाता है जहां चन्द दिनों की ट्रेनिंग के बाद ये युवा बर्फ से ढखे मैदान पर हवा से बाते करते नजर आते हैं इसी तरह गर्मियों में युवाओं के लिए संस्थान की तरफ से परवता रोहन के कोर्स करवाये जाते हैं जो विंटर का हमारा भी सेशन चलता है ये बिसिकली दिसेंबर से शुरू होता है और ये मार्च तर चलता है अभी यहां पर स्कींग का कोर्स चल रहा है हम बच्चों को बेसिकली नव सकिये बच्चों को जिनको बिल्कुल भी कुछ नहीं आता है उनको एक बहुत ही जीरो लेवल से लेकर के एक माउंटेनेरिंग एक एक स्पीडिशन करने की काभिले देते हैं माउंटेन में और स्कींग में एक बच्चा जो की आप देखते हैं कि गिरना और जो सिर्फ जिनको स्की के बारे में कुछ भी नहीं मालूम होता उनको एक ऐसे लेवल का स्कीयर मनाते हैं जो इस प्रकार की हायर स्लोपों से उतर बाएं इस तरह की केपिबिल्टी हम देते हैं इस एडवेंचर स्पोर्ड्स के साथ राष्ट्रिय एकता का भी पाट पढ़ाया जा रहा है असल में देश के अलग-अलग हिस्सों से कश्मीर पहुंचे इन इवाओं को जम्मू कश्मीर के साथ साथ दूसरे राज्यों के लोगों और उनकी संस्कृती को भी जानने का मौका मिलता है अगर हम इसको प्रोफेशन की बात करेंगे तो रिसेटली हमारे जेंड के से एक ओलम्पियन भी निकला है और इफ खान के नमसे जो गुलमरक का एक मशूर सिक्यर है तो लोगों ने जो देखा कि यहां इस स्पोर्ट्स में जाके भी हम अपना केरियर बना सकते हैं तो उस लहाज से अगर हम देखेंगे तो यह एक कम्पिटेट स्पोर्ट्स है अगर हम इसमें जाएंगे तो इसमें अच्छा खासा फ्यूटर है पिछले कुछ समय में देश के युवाओं में स्नो स्कींग को लेकर दिल्चस्पी बढ़ी है लिहाज़ बड़ी संख्या में लोग कश्मीर का रुख कर रहे हैं अगर देखें तो इस साल बरफ तो कश्मीर में दसंबर और जनवरी में बहुत कम पड़ी थी लेकिन जनवरी के आखर में इस बरफबारी ने कश्मीर के पहारी इलाकों में खास और से परिटन इस्थलों पर स्नो सिकिंग के लिए दुबारा जो है मंच खड़ा कर दिया है माजिद फारुक के साथ अश्रफवानी सुन मर्ग और अब बात चल रहे वैलेंटाइन वीक की करते हैं आज हग दे है और 14 को वैलेंटाइन दे होगा इसके लिए लखनों के सराफा बजार में एक खास गिफ्ट भी है क्या है वो खास गिफ्ट देखिए शिल्पी सेर की इस रिपोर्ट में मैं चाहता हूँ कभी ये हसीन काम करूं गुलाब सारे चमन के तुम्हारे नाम करूं अपनी बात कहने के लिए गुलाब का सहरा तो बहुत पहले से लिया जाता रहा है लेकिन इस बार खास बात ये है कि ये गोल पॉलिश का गुलाब भी देख रहा है जो लोग पसंद कर हैं हम लखनो में चौक मार्केट में हैं और सबसे बड़े सराफा मार्केट में से एक है लेकिन इस बार वैलेंटाइन स्टे के लिए जो तोफे मिलते हैं उसके साथ ये गोल पॉलिश के गुलाब भी मिल रहे है मिनो जी ये तैयारी वैलेंटाइन स्टे को देखते हुए आप लोगोने की हैं और ये क्या गुलाब के फूल पसंद किये जा रहे हैं क्या खासियत है बहुत लोग इसको पसंद कर रहा है है तो सबस्द interviewed आप जो है और बनी रहती है और इसको आप आपने किसी भी प्रेमी इसको गोल पॉलिश में भी अब तयार किया गया है लेकिन वैराइटीज कई रखी गई है गुलाबी रंका भी दिख रहा है और सबकी अलग-अलग यहां पर वैराइटीज है अलग-अलग कीमत भी है वैलेंटाइंस टे को देखते हुए यह तैयारी की गई है सराफा मार्के विडियो जर्नलेस रोहित मिश्या के साथ शिल्पी सेन लखनौ देखे कहते हैं कि कुछ अच्छा करने के लिए आपको प्रतीक्षा करने की जरुवत नहीं है कल के लिए सबसे अच्छी तैयारी यही होती है कि आज अच्छा करें बिलकुल लोग क्या करते हैं वो नहीं ब आज के लिए हमें दीजे अजाजत कल की चाहे शाम पांच बजे गुड न्यूस टुडे पर.